और इसको 10 मिनट तक रोज किया करें। रोज मुझे कभी-कभी बहुत से लोग पूछते हैं, मेरे खास भी जो हैं, कि आप गुरुजी रोज क्यों स्वामी जी कराते हो जी, इसका रोज करने का क्या मतलब है? ऐसे ही एक बहुत अच्छे साधक थे, बड़े अच्छे शिष्य थे, अपने गुरु के पास रहते थे। तो गुरु ने रोज कहना virechan kriya करो। शिष्या को 5-7 साल हो गए रहते रहते, थक गया। तो पूछता गुरुजी क्यों कराते हो? बोले मैं बताऊंगा, तुम ऐसा करो, हिमाचल की बात है, सच्ची बात है, ऐसे करो तुम एक फलां आश्रम है, धर्मशाला है, तो वहां पे थोड़े दिन रुक के आओ और ये मंत्र है इसका जाप करना। सर्दियों की बात थी, दिसंबर जनवरी का महीना था, चले गए धर्मशाला में। धर्मशाला प्लेस नहीं, धर्मशाला मीन जो आश्रम जैसे बने होते हैं, आश्रम में चले गए। वहां जाके क्या देखते हैं कि एक चौकीदार था, एक मैनेजमेंट वाले थे, एक संत थे, बस कोई और लोग नहीं थे। ये चले गए। देखा कि कोई काम ही नहीं हो रहा वहां। सुबह बर्तन साफ कर रहे हैं, शाम को बर्तन साफ कर रहे हैं, खाना खा रहे हैं, साधना कर रहे हैं। 2 महीने बाद लौटना था तो पूछने लगे, महाराज जी मुझे तो गुरुजी ने भेजा था सीखने के लिए, तो मेरे को तो लगता मेरा टाइम वेस्ट हुआ, तो पर आप मुझे ये बताओ कि जो बर्तन रोज क्यों साफ करते हो? उन्होंने कहा कि बर्तन पड़े पड़े भी गंदे हो जाते हैं, तो बर्तन बहुत ज्यादा हैं, हमारे कल आश्रम में और संगत आएगी तो उनको क्लीन बर्तन चाहिए, तो हम इसलिए रूटीन रखी है कि सभी बर्तन बारी बारी साफ होते रहें। फिर गुरु के पास आए, गुरु को बताई बात। गुरु ने कहा एक साधारण व्यक्ति एवरी डे जब बर्तन को साफ करता है उसमें गंदगी आ जाती, पड़े पड़े बर्तन जूठा नहीं होता, तो हमारे मन में भी गंदगी आ जाती है। हम अपनी body को भी रोज साफ करते हैं ना, body को भी साफ करना है, मन को भी साफ करना है, मन को क्लीन करना है।